हाँ स्टार्ट हो गया।
स्टार्ट हो स्टार्ट हो गया ना? ठीक है।
हाँ।
तो अभी देखिए क्वालिटी का क्या प्रोसेस रहता है वेयर हाउस के अंदर। तो जो भी ऑब्जेक्ट है, जो भी प्रोडक्ट है किसी भी इंडस्ट्री का, वो दो तरीके ती, तीन चार प्रोसेस होते हैं क्वालिटी के, ठीक है। तो हम प्रोसेस वाइज जाएँगे तो जैसे हम प्रोक्योरमेंट करते हैं बाहर से, प्रोक्योरमेंट, ठीक है, प्रोक्योरमेंट मतलब हम बाहर से वेंडर से मंगा रहे हैं, ठीक है, फ्रॉम वेंडर, ठीक है। तो खरीदते समय एक क्वालिटी होगी, ठीक है। अब अगर हमारी मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री है तो वो रॉ मटेरियल परचेज करती है, राइट। तो रॉ मटेरियल जब भी हम परचेज करेंगे, ठीक है, इससे वेंडर से उस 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 जो भी हम वेयर हाउस के अंदर लेंगे, तो लास्ट टाइम हमने जो रिसीविंग किया था उसमें डिफरेंस क्या रहेगा। तो जैसे ही आपका ये इनबाउंड प्रोसेस है, इनबाउंड में क्या करते हैं हम, वेंडर को सबसे पहले पीओ गया, ठीक है, परचेज ऑर्डर रिलीज हुआ,
हाँ जी।
पीओ के हिसाब से वेंडर ने गुड्स रेडी किया, ठीक है। गुड्स रेडी करने के बाद उसने गुड्स के साथ क्या भेजा, इनवॉइस भेजी बिल की, गुड्स भेजा, प्रोडक्ट भेजा, बिल भेजा। अगर क्वालिटी का मटेरियल है तो क्वालिटी का सर्टिफिकेट भेजेगा, उसने भी क्वालिटी की होगी ना, ठीक है। क्वालिटी इंस्पेक्शन का सर्टिफिकेट बोल लो, इंस्पेक्शन डॉक्यूमेंट बोल लो, ठीक है, इंस्पेक्शन डॉक्यूमेंट, ठीक है।
लॉट भी तो आ जाएगा इंस्पेक्शन लॉट।
फिर इसके बाद
हाँ हाँ हाँ, अभी ये वेंडर की तरफ ही है, हम अभी अपने यहाँ नहीं आए हैं, है ना, ये सब वेंडर ही कर रहा है अभी, ठीक है।
ठीक है, ठीक है, ठीक है।
तो पीओ गया वेंडर को, सपोज करो हमें मैन्युफैक्चर करना है, जैसे लास्ट टाइम हमने एग्जांपल लिया था मिरर का, तो मिरर का ही लेते हैं, ठीक है। तो अब हमें मिरर बनाना है, मिरर बनाने के लिए, मोल्ड बनाने के लिए रॉ मटेरियल चाहिए, तो उसके लिए हम परचेज ऑर्डर देंगे वेंडर को। वेंडर क्या करेगा, उस परचेज ऑर्डर के हिसाब से गुड्स रेडी करेगा, उसका इनवॉइस लेगा, जो भी क्वालिटी से रिलेटेड चीज़ है वो करने के बाद डॉक्यूमेंट के साथ ये सारे डॉक्यूमेंट किसको भेजेगा, प्लांट में भेजेगा, ठीक है। तो जैसे ही ये प्लांट में आएगा, इसका क्या होगा, गुड रिसिप्ट।
ठीक है। तो पहले पीओ गया, गुड्स रेडी होके गेट पे आ गया, गेट से अभी प्लांट में क्या हुआ, उसका गुड रिसिप्ट हुआ। अब गुड रिसिप्ट होने के बाद अगर वो मटेरियल क्वालिटी एक्टिव है, अगर उसकी क्वालिटी होनी है, क्वालिटी एक्टिव है, क्वालिटी एक्टिव का क्या मतलब है कि अगर वो मटेरियल उसकी क्वालिटी होनी है तो जैसे हमने वेयरहाउस के व्यू एक्सटेंड किए थे एसएपी में, ऐसे ही उसके क्वालिटी के व्यू और उसका इंस्पेक्शन टाइप असाइन किया जाता है कि क्या चेक करना है। ठीक है, ठीक है।
ठीक है सर।
तो इंडिपेंडेंट जो क्वालिटी में प्रोसेस होता है वो मैं ऊपर बता देता हूँ, वेयरहाउस में जो होगा वो भी बता देता हूँ। ठीक है, तो देखो इंडिपेंडेंट क्या होता है, जिस मटेरियल का क्वालिटी होना है उसका क्या होगा, मटेरियल एक्सटेंड होगा क्वालिटी व्यू के लिए, उसमें इंस्पेक्शन क्या होना है उसका टाइप होगा, तो परचेज करते समय होना है। अब देखो क्वालिटी ये तो परचेज करते समय हो गई। अब सपोज करो आपके यहाँ गुड्स प्रिपेयर हो गया, ठीक है, प्रोडक्शन हुई है उसकी, प्रोड्यूस हुआ है गुड्स, तो उसकी भी क्वालिटी करनी जरूरी है कि सही हुआ है कि नहीं हुआ है, राइट। तो एक प्रोसेस हो गया प्रोडक्शन के बाद वाला का क्वालिटी, ठीक है। तो ये रॉ मटेरियल की क्वालिटी थी, ये प्रोडक्शन के बाद की क्वालिटी। तो अभी मैं रॉ मटेरियल की बता रहा हूँ, फिर प्रोडक्शन वाले पे आएंगे, ठीक है। तो चेक करने के लिए अब जैसे सपोज करो आपको क्या चेक करना है, उसके लिए सिस्टम में कैरेक्टरिस्टिक बनती है क्वालिटी में। कैरेक्टरिस्टिक कैसे, जैसे मान लो आपको कोई मटेरियल जो आपने मंगाया है उसमें आपको क्या चेक करना है। जैसे सपोज करो अगर आपने कोई फिजिकल आइटम मंगाया है, फिजिकल जैसे ऑटोमोबाइल का पार्ट ले लेते हैं कोई, आ, हम ले लेते हैं ऑटोमोबाइल का कोई सा भी पार्ट ले लो। हमने सपोज करो गियर मंगाया है, ठीक है। तो अब गियर की क्वालिटी चेक करनी है तो गियर की क्या क्या चेक करने होंगे, उसके टीथ कैसे हैं। एक तो फिजिकल, दो तरीके की कैरेक्टरिस्टिक हो सकती हैं, एक तो फिजिकल है और एक इंस्ट्रूमेंट से जो करनी होगी, जो कैलकुलेट करके करनी होगी, ठीक है। तो उसके लिए कैरेक्टरिस्टिक बनती है कि उसकी फिजिकल चेक करना है इंस्पेक्शन या उसको इंस्ट्रूमेंट से वगैरह से करना है, ठीक है। तो उसके हिसाब से कैरेक्टरिस्टिक। दूसरा, अगर सपोज करो नट बोल्ट आ रहे हैं, दस किलो नट बोल्ट आया, बीस किलो नट बोल्ट आया है, अब एक एक पार्ट तो चेक होगा नहीं, ठीक है। तो क्या चेक करना है, उसका क्या बनता है, सैंपल, सैंपल।
जैसे 10 किलो में से मान लो हमने 10-12 नॉट बोल्ट उठा लिए और उसका कर लिया, ठीक है। तो कितना का चेक करके अप्रूव करना है उसके लिए एक होता है सिस्टम में सैंपलिंग प्रोसीजर, सैंपलिंग प्रोसीजर, ठीक है। अब कब चेक करना है, क्या चेक करना है, क्या मेथड होगा चेक करने का, उसके लिए बनता है इंस्पेक्शन प्लान, ठीक है। तो ये इंडिपेंडेंट जो काम है ये किसका होता है, क्वालिटी। अब वो क्वालिटी चेक कहाँ होगी, उसके लिए वर्क सेंटर बनते हैं। प्रोडक्शन में जैसे वर्क सेंटर था इसके लिए प्रोडक्शन करने के लिए, ऐसे ही क्वालिटी चेक करने के लिए भी वर्क सेंटर होता है कि कहाँ पे क्वालिटी उसकी होनी है। तो ये जो है ये पूरा का पूरा पार्ट एसएपी के क्यूएम मॉड्यूल होता है, ठीक है। एसएपी का क्यूएम मॉड्यूल वो हैंडल करता है इंडिपेंडेंट। तो ये सारी जो एक्टिविटी अभी मैंने बताई है वो किसकी है, क्वालिटी मॉड्यूल की। जैसे सपोज करो आपका डायरेक्ट आपका ऐसा वेयर हाउस है ऑटोमोबाइल का जिसमें आप उसके पार्ट सप्लाई करते हो। आप क्या सपोज करो कि कार, कार का आपका वेयर हाउस, कार के पार्ट्स का आपका वेयर हाउस है। तो अब आपने सपोज कीजिए आपने कार का गियर मंगाया है आपको, अब कार के गियर में क्या चेक करना है, तो गियर के लिए अगर क्वालिटी एक्टिव है तो गियर का वो व्यू एक्सटेंड होगा। क्वालिटी के प्रोसेस जैसे मैंने बताया, एक परचेज करते समय, एक बनाते समय, तो उसके कौन से टाइप का इंस्पेक्शन करना है, क्या रॉ मटेरियल इंस्पेक्शन है या फिनिश गुड बनाने के बाद का इंस्पेक्शन, तो उसका इंस्पेक्शन टाइप होता है। उस गियर में चेक क्या करना है तो कैरेक्टरिस्टिक पे डिपेंड करता है कि आपको उस गियर में उसकी मेजरमेंट करनी है या फिजिकल इंस्पेक्शन करनी है। अब आता है सैंपलिंग सर्विस, एक होता है सैंपलिंग प्रोसीजर। तो अगर आपने गियर मंगाए हैं और गियर 100% प्रोसीजर है तो आपको जितने गियर मंगाएंगे उतने के उतने गियर चेक करने पड़ेंगे। लेकिन अगर आपने वॉशर मंगाया है, नट बोल्ट मंगाए हैं और वो हजारों में किलो में है, तो कई जगह सैंपल किया जाता है कि 10-12 आपने सैंपल उठाए, उसके हिसाब से सिस्टम में होता है कि कितना सैंपल का आपको करना है, क्या करना है, कब करना है, कितना करना है, इंस्पेक्शन प्लान में पूरा रेडी होता है। और वर्क सेंटर जो है जहां पे वो करना है। तो ये मास्टर डेटा का पार्ट आ जाता है जो अभी मैंने क्वालिटी का आपको बताया है। तो एक क्वालिटी का व्यू है, उस व्यू में कि क्वालिटी करनी है या नहीं करनी है, करनी है तो कौन सी करनी है, परचेज की करनी है, प्रोडक्शन की करनी है, या आपने कोई मटेरियल बेच दिया है कस्टमर को, और कस्टमर ने बोला नहीं ये मटेरियल खराब है, आपकी रॉन्ग क्वालिटी है, चाहे वो रास्ते में डैमेज हुआ हो या सेपी डैमेज हुआ हो, तो एक सेल्स रिटर्न के समय भी हो जाता है। तो वो इंस्पेक्शन टाइप से डिटरमाइन हो जाता है, कैरेक्टरिस्टिक से क्या चेक करना है वो डिटरमाइन हो जाता है, प्रोसीजर से सैंपल से कि कितने करने हैं, हंड्रेड परसेंट क्वालिटी करनी है, कुछ पार्ट्स की करनी है, वो प्रोसीजर से हो जाता है, ठीक है, और वो सब प्लान में रहता है। तो क्वालिटी का ये इंडिपेंडेंट प्रोसेस है, इसमें कोई डाउट है तो बताओ।
तो क्वालिटी चेक दोनों टाइम होगा जब मैं प्रोक्योर कर रहा हूँ और जब मैं भेज रहा हूँ दोनों टाइम मैंडेटरी है ऐसे कोई मैंडेटरी नहीं है?
देखो अगर आपने करना है, अगर आपने क्वालिटी एक्टिवेट कर दिया है जो व्यू होता है, ठीक है, और आपने इंस्पेक्शन टाइप लगा दिया है खरीदते समय मेरी क्वालिटी होनी चाहिए, तो उस मटेरियल को जब भी पीओ बन के वो प्लांट में आएगा तो उसकी क्वालिटी होगी, ठीक है।
ठीक है सर। हाँ जी।
अब सेल्स रिटर्न में आपने डाल दिया कि हंड्रेड परसेंट जब भी वो सेल्स होके वापिस आएगा, ठीक है, तो अब आपको क्वालिटी चेक करनी है, क्योंकि कस्टमर ने कुछ ना कुछ रीजन देके आपको भेजा है कि भैया मुझे नहीं चाहिए, वापस ले लो इसको। उसने जो रीजन दिया है, अब आप वो जो सेल्स के बाद की जो क्वालिटी होगी वो सेल्स रिटर्न का पार्ट होगा, ठीक है, तो वो चेक होगा, ठीक है। ये इंडिपेंडेंटली क्वालिटी से रिलेटेड है। वेयर हाउस में क्या होता है वो मैं बताता हूँ, यहाँ तक कोई डाउट है तो बताओ।
तो मतलब मल्टीपल मटेरियल क्वालिटी चेक के टाइप्स लगाने पड़ेंगे हमें राइट हर बार कि अगर मुझे गुड्स रिसिप्ट पे करना है।
बिल्कुल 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 बिल्कुल। आप देखोगे एसएपी में तो आज थोड़ा सा पढ़ लेना, मैंने तुमको जो बताया है बहुत डिटेल में, ये वैसे ज़्यादा बड़ी तो नहीं है बट देखोगे तो इतना ही मास्टर डेटा है। और इंस्पेक्शन टाइप एक होती है जीरो वन, एक होती है जीरो फोर, एक होती है जीरो सिक्स, जो मैंने देखा है यूज होते हुए। तो एक जीरो एक होता है जब रिसीव कर रहे हैं उसके लिए शायद देख लेना जीरो वन या जीरो फोर होगा। एक जब सेल्स रिटर्न होता है उसका अलग अलग इंस्पेक्शन टाइप मिले। चलो यहाँ तक कोई डाउट प्रोसेस वाइज?
नहीं सर ये तो ठीक है।
ठीक, तो अब आते हैं हम वेयर हाउस में क्या प्रोसेस रहता है। तो जैसे मैंने बताया कि सैंपल, अब सपोज करो आपका गुड रिसिप्ट हुआ, सेम प्रोसेस है। अब गुड रिसिप्ट होने के बाद उसकी हंड्रेड परसेंट क्वालिटी होनी है, तो क्वालिटी होने के लिए उसका इंस्पेक्शन करना पड़ेगा ना। तो जैसे ही आपकी परचेज हो गई, सॉरी गुड रिसिप्ट हो गई, मीगो हो गया, अगर वो मटेरियल क्वालिटी एक्टिव है और उस पर इंस्पेक्शन टाइप लगा है कि परचेज के साथ उसका क्वालिटी होना है, तो क्वालिटी व्यू से वो डिटरमाइन होगा कि उसका क्या होना है और उसके हिसाब से मटेरियल जो है वो क्यू स्टेटस के साथ, क्यू स्टॉक कैटेगरी के साथ, चार तरीके की स्टॉक कैटेगरी होती है ना, एक होती है अनरिस्ट्रिक्टेड,
अनरिस्ट्रिक्टेड, ब्लॉक, रेस्ट्रिक्टेड और क्यू।
ब्लॉक, एस, रिटर्न सेल्स का और क्यू क्वालिटी, ठीक है। ये चार तरीके की स्टॉक कैटेगरी होती है, ठीक है। और ये चार तरीके का ही स्टॉक होता है, आप देखोगे नॉर्मली तो कैसे, अगर आपका सिस्टम है, कोई सा भी सिस्टम हो, चाहे वो एसएपी हो चाहे नॉन एसएपी हो, तो या तो वो मटेरियल का जो स्टॉक होगा वो यूज के काबिल होगा, यूजेबल होगा, राइट। तो अगर वो यूजेबल है तो अनरिस्ट्रिक्टेड स्टॉक है, कहीं भी ले जाओ, कुछ भी करो, कोई भी प्रोसेस के लिए इशू करो, अनरिस्ट्रिक्टेड है, फ्री स्टॉक है, अच्छी इन्वेंट्री, ठीक है। अब किसी एक्स वाई जेड रीजन से आप नहीं चाहते कि वो इन्वेंट्री कोई यूज करे, तो उसको क्या रखेंगे, ब्लॉक करेंगे, कोई और कोई यूज ना कर पाए उस इन्वेंट्री को, सेल में, परचेज में, बाकी प्रोसेस में, प्रोडक्शन में, कंजप्शन में, तो ब्लॉक रखा जाता है उस इन्वेंट्री को। रिटर्न, अब जो आपने सेल किया, जो वापिस आया तो उसके लिए दे रखा है, क्योंकि वो कस्ट सेल्स रिटर्न है तो उसका आर रहता है, उसका स्टॉक क्या रहेगा, आर। और अगर उसकी क्वालिटी होनी है तो क्यू, ठीक है। तो क्वालिटी का स्टॉक जो होगा वो बाकी सेल के लिए, बाकी प्रोसेस के लिए यूजेबल नहीं होगा जब तक उसकी क्वालिटी नहीं हो जाती, ठीक है। तो मीगो होते ही आपका अगर मटेरियल क्वालिटी एक्सटेंडेड है, इंस्पेक्शन टाइप लगा हुआ है, तो वो किसमें स्टॉक आएगा, क्यू स्टॉक में, क्वालिटी स्टॉक में रिसीव होगा, ठीक है।
एक से एक चीज पूछना था मुझे कि मान लो, एक चीज पूछना मुझे कि मान लो वहाँ से निकल रहा है स्टॉक वेंडर के पास से, तो होगा तो गुड, वो तो डिलीवरी बना के गुड गुड इशू करेंगे, जीआई मान लो पीजीआई करेंगे, तो ज़रूरी है कि हर बार जब भी हम पीजीआई कर रहे हैं तो स्टॉक हमारा अनरिस्ट्रिक्टेड रहे, क्वालिटी रहेगा तो भी हो सकता है गुड जीआई या नहीं हो सकता?
हाँ। हम्म। हाँ। क्वालिटी स्टॉक हम लोग कभी भी सेल्स किसी भी प्रोसेस के लिए यूज नहीं करते एक्सेप्ट जब तक उसकी क्वालिटी नहीं है। इट्स नॉट रिकमेंडेबल कि अगर वो क्वालिटी उसकी होनी है तो उसको वेयर हाउस वाले जब तक क्वालिटी नहीं होगी किसी भी प्रोसेस में यूज नहीं करेंगे।
ठीक,
सिस्टम में भी इशू आता है, अभी वो सिस्टम के इशू मैं आपको बाद में बताऊंगा, अभी प्रोसेस बता रहा हूँ, ठीक है।
तो मतलब स्टॉक हमेशा अनरिस्ट्रिक्टेड रहेगा तभी उसका जीआई होगा।
बिल्कुल, तभी उसका, तभी उसका करना चाहिए, जीआई करना है, किसी प्रोसेस के लिए भेजना है, सेल करना है, वो फ्री स्टॉक को तभी करना चाहिए, एक, अ, वो करना चाहिए, है ना, ठीक है।
ठीक है सर, ठीक है, ठीक।
चलो, तो अभी आपने 10 पीस का मीगो किया, ठीक है, कि 100 करता हूँ, 100 पीस का रिसिप्ट किया गुड, ठीक है।
और अगर इंस्पेक्शन प्लान है हंड्रेड परसेंट कि हंड्रेड परसेंट बनेगा ही बनेगा, ठीक है? तो और हंड्रेड परसेंट क्वालिटी करनी है तो हंड्रेड का हंड्रेड स्टॉक किसमें चला जाएगा? क्यू में चला जाएगा। एक सिनेरियो पूरा का हंड्रेड का हंड्रेड क्वालिटी होनी है चेक, ठीक है? जब वो क्वालिटी हो जाएगा तब आपका वो क्यू स्टॉक किसमें आ जाएगा? सौ अनरिस्ट्रिक्टेड स्टॉक में आ जाएगा, ठीक है? तो पहले उसका क्वालिटी का प्रोसेस, हाँ क्वालिटी का प्रोसेस होगा।
ठीक है सर, ठीक।
अब देखो होता कैसे है, स्टॉक वेयर हाउस में किसमें रहता है? बिन में रहता है, ये बिन है। एसएपी ने जो एंट्री में दो एरिया दिए हैं, एक दिया है स्टोरेज टाइप और एक दिया है इंट्रीम एरिया, दिया है ना हर प्रोसेस के लिए। तो क्वालिटी के लिए जो उसने दिया है वो 917 दिया है, नौ सौ सत्रह स्टोरेज टाइप। कैसे? अगर आपके पास 100 पीस जीआर एरिया में, जीआर एरिया का क्या होता है 902, 902 आया और आप चाहते हैं कि नहीं क्वालिटी के लिए आप 100% क्वालिटी भेजना चाहते हैं 917 में क्वालिटी वाले एरिया में, या आप 10% ही करना चाहते हैं क्वालिटी सैंपल प्रोसीजर में 10% ही क्वालिटी करना चाहते हैं, तो कितना परसेंट जाएगा उधर? इधर 10 आएगा क्यू स्टॉक, और इधर कितना रहेगा? 90 रहेगा।
दस आएगा, न- बाकी वो नब्बे रहेगा।
बिल्कुल। तो इस तरीके से ये जो 917 वाला एरिया है वो इसलिए बनाया गया है कि आपका क्वालिटी जो होगा वो यहाँ पे ये 917 इंस्पेक्शन के लिए एरिया बनाया है, स्टोरेज टाइप है 917। इंस्पेक्शन होने के बाद वो फिर वेयर हाउस के यूज के लिए आ जाएगा। दूसरा, अगर आपको नहीं ले जाना है तो 917 के अलावा आप 902 में ही उसकी क्वालिटी 902 में भी कर सकते हैं, ठीक है। तो सैंपल अगर करने हैं, सैंपल में ले जाना है, दो सिनेरियो, ले जाना है तो 917 आइडली कोई करता नहीं है क्योंकि फिजिकल तो मूव होता नहीं है गुड्स, है ना। अगर मान लो कोई वेयर हाउस में गुड्स आ गया है तो फिजिकली कोई नहीं मूव करेगा जब तक क्वालिटी होनी है उसकी। क्वालिटी होने के बाद ही वो बिन में जाएगा, राइट। फिजिकली कोई नहीं उठा के रखता है, एक ही जगह स्टॉक रहता है, क्वालिटी का भी और फ्री स्टॉक भी। क्वालिटी वाला बंदा आता है, उसको पता रहता है कि मुझे इसकी क्वालिटी करनी है, वो वहीं उसका क्वालिटी करता है और फिर वो वेयर हाउस में जाता है। तो हमेशा ये ध्यान रखना कि यहाँ पे पीसीएन मैंने तुम्हें बताया नहीं बताया अभी प्रोसेस पीसीएन का?
नहीं, अभी नहीं हुआ है।
अभी नहीं हुआ, चलो एक क्लास पीसीएन पे भी करेंगे।
तो फिर मुझे मुझे एक डाउट ये है कि मतलब कि जैसे आपने यहाँ पर सैम्पलिंग प्रोसीजर बताया कि मेरे जो भी मैं काम कर रहा हूँ उसमें क्या कहते हैं कुछ स्टॉक सैम्पलिंग स्टोरेज लोकेशन में भी भेजते हैं, तो वो 917 वाला ही पार्ट है या क्या है सर?
हम्म।
हाँ बताता हूँ। 917 एसएपी ने कैसे दिया है कि अगर मान लो आपकी 100 परसेंट नहीं है तो 10 मान लो 100 पीस आए हैं तो 10 पीस इंस्पेक्शन होके जब तक फाइनल नहीं होंगे तब तक 90 पीस कहाँ रहेंगे? यहाँ होल्ड रहेंगे। 100 के 100 तो नहीं ले जाने ना,
हाँ जी सर, नहीं चाहिए जाने।
जर्मनी का स्टॉक मार्केट ठीक है वो
है ना? तो जब तक वो 100 के 100 वो अप्रूवल जब मिलेगा तब जाएगा। किधर लिख रहे थे यार हम? हाँ इधर लिख। तो देखो जीआर गुड रिसिप्ट तो एरिया ये है ना 902, गुड रिसिप्ट एरिया क्या है? ये है। और इंस्पेक्शन के लिए क्वालिटी के लिए एक 917 क्यों दिया? मान लो सैंपल बेस जाना है तो जब तक 900 सैंपल में इंस्पेक्शन लॉट बनेगा वो लॉट तब क्लियर होगा जब तक इसका यूसेज डिसीजन नहीं होगा जो इस सैंपल आया है यहाँ पे इसका वो होने के लिए, क्वालिटी होने के लिए। डाउट यहाँ पे कुछ
साथ में तीन हज़ार।
नहीं सर, ये तो ठीक है, समझ गए।
है ना? चलो अब पीसीएन मैंने मैं ना वो जगह ढूंढ रहा था जहां मैं टॉपिक डाल रहा था, तो नेक्स्ट क्लास में हमें करने होंगे। डब्ल्यू एम में आते हैं, यहाँ डाला था हमने। अच्छा हाँ पीसीएन ठीक है, तो ये क्वालिटी का प्रोसेस था। इसमें कोई डाउट हो भाई गौरव?
Yes sir.
इसमें डाउट बताओ, तुम्हारे ऊपर ऊपर जा रही होंगी कुछ चीजें क्योंकि तुम पहली बार समझ रहे हो, इसमें एसएपी वाले भी हैं, हैं?
हाँ सर वो हाँ सर वो मीगो मतलब दो तीन चीज़ वो जो आपने स्टार्टिंग में बोले ना मीगो करके फिर ती- चार वो जो।
हाँ। चल तो अब अभी तुम प्रोसेस समझो, मैं तुम्हें प्रोसेस बताता हूँ एक बार, पांच मिनट में ब्रीफ कर रहा हूँ, केवल प्रोसेस, ठीक है?
मतलब मुझे बस एक चीज़
Yes sir.
एसएपी में बाद में करें।
है, मतलब हो सकता है अगर मैं अलग हट के जा रहा हूँ, बट मुझे एक चीज़ बता दो क्योंकि मैं काफ़ी क्वालिटी वाला चीज़ देखता हूँ।
हाँ हाँ।
मुझे जैसे बैच मैनेजमेंट अभी हमने किया नहीं है, बट काफ़ी क्या कहते हैं बहुत बार ये आ जाता है कि मुझे ये पर्टिकुलर बैच जो है वो सैम्पलिंग स्टोरेज लोकेशन पे जाना है, तो वो भी हम यही बात कर रहे हैं कि 917 में वो पर्टिकुलर बैच जाएगा और कुछ बैच का पार्ट वो 902 में रहेगा स्टोरेज टाइप में, या फिर
हम्म हम्म बिल्कुल देखो देखो हाँ बिल्कुल देखो दोनों फेस हैं सिस्टम में ये सेटिंग रहता है, एसएपी ने दिया है कि अगर आपके यहाँ सैंपल बेस्ड हो रहा है कि उतने ही सैंपल क्वालिटी होंगे, उसके बाद क्वालिटी हो जाएगा तब 902 से आगे मटेरियल जाएगा, ठीक है।
तो हाँ तो वो जो सैंपल बनाया हुआ है एरिया 917 वाला, वो बनाए इसलिए, अगर मान लो 100 परसेंट क्वालिटी होनी है, ठीक है, लेट्स टुक एग्जांपल की 100 परसेंट होनी है, तो आपको कहीं ले
यस सर।
तो सारा नौ सौ सत्रह में चला जाएगा।
जाने, हाँ सब नौ सौ, हाँ नौ नौ सौ सत्रह में ले जाओ, या आप नहीं ले जाना चाहते 917 में तो 902 में कर लो, ठीक है।
अच्छा ये
हाँ सर
ये
मैंडेटरी नहीं है कि नौ सौ सत्रह में
वो
बिल बिल्कुल, वो क्या है देखो क्या किया है एसएपी ने, आपको सेटिंग करनी है उसकी, ठीक है।
लेके जाना ही जाना है।
गुड रिसिप्ट करोगे, अब आपको उसको लेके कहाँ जाना है वो अगर आप नहीं बनाओगे प्रोसेस सैंपल का, अगर एक ही जैसे जैसे मैंने तीन चार जगह जहाँ पे भी हमने प्रोजेक्ट किए हैं, वहाँ कई जगह रिक्वायरमेंट ही नहीं थी, उनको 902 में ही क्वालिटी कर लेते हैं, तो हम तो सजेस्ट कर देते हैं 902 में ही कर लो, है ना।
यस सर.
लेकिन लेकिन अगर ऐ, ऐ, लेकिन अगर ऐसा रिक्वायरमेंट आए कि नहीं भैया मेरा तो डिपार्टमेंट अलग है, मेरे को तो अलग एरिया चाहिए ये वो, तो वो वहां ले जाए, वो एसएपी ने बनाया इसलिए कि इंस्पेक्शन प्लान जो जाएगा वो 917 के, जैसे 902 जीआर तो सभी के लिए है, सारे तरीके का जीआर जो है वो 902 में ही होता है, राइट।
ठीक ठीक है सर।
स्पेशल क्वालिटी के लिए जो बनाया है वो 917 एक एरिया बनाया है क्वालिटी के लिए, ठीक है।
Yes sir. हाँ सर वो सब मैं समझा बट ये जो मीगो ये सब अ, उसका फुल फॉर्म खाली आप समझा दो ना।
तो नहीं ये सम, ये समझ में आ जाएगा, ये एसएपी अभी छोड़ दो, हाँ ये ऊपर, हाँ मैं बताता हूँ। देखो जैसे ट्रांजैक्शंस होती है ना, तो गुड रिसीव करने की ना एक ट्रांजैक्शन है, उसको मीगो बोलते हैं, मटेरियल इन गुड्स आउट।
हाँ।
मैं तुम्हें जो अलग क्लास दूंगा ना उसमें मैं तुम्हें दोबारा से बता दूंगा।
ओके।
अभी तुम ये सोचो कि क्वालिटी का क्या प्रोसेस है, कि अगर मैं बिल्कुल रॉ मटेरियल परचेज कर रहा हूँ तो रॉ मटेरियल की होगी, क्योंकि मुझे अगर रॉ मटेरियल ही खराब होगा तो फिनिश गुड तो खराब हो ही जाएगा ना।
ओके। हाँ हाँ वो वो समझा मैं सर। हाँ सर बराबर है।
तो पहले रॉ मटेरियल की एक इंस्पेक्शन हो गई। दूसरा, बना लिया गुड्स मैंने तो फिनिश गुड की प्रोडक्ट चेक होनी चाहिए कस्टमर के पास जाने से पहले, है ना।
Yes sir.
तो फिनिश गुड की हो गई एक क्वालिटी। तीसरा, क्या बेच दिया है वहां से वापस आ रहा है, तो देखना है ना कि क्या प्रोडक्ट में क्या कमी थी क्या नहीं थी, है ना।
Yes sir yes sir बराबर।
तो तो वो तीन तरीके के प्रोसेस इफेक्ट होते हैं। एक रॉ मटेरियल जब रिसीव करते हैं, एक प्रोडक्शन जब हम कर लेते हैं फिनिश गुड की, और एक जब हम सेल्स से वापस आ रहा होता है, रिटर्न होके मटेरियल आ रहा होता है, ठीक है,
Yes sir.
ठीक है। तो ये हमारा क्वालिटी हो गया। अब आते हैं एसटीओ पे, ठीक है। एसटीओ, एसटीओ को बोलते हैं स्टॉक ट्रांसफर ऑर्डर, ठीक है। अभी होता क्या है देखो, एसटीओ ये कोरली प्रोसेस हो जाता है। ये एसटीओ जो है एसडी और एमएम, ठीक है। Stock transfer, stock STO, stock sorry stock transfer, keyboard काम नहीं कर रही, स्टॉक ट्रांसफर प्रोसेस है ना, प्रोसेस।
अभी देखो ये क्या होता है, एसटीओ दो तरीके की होती है। अब देखो नाम से पता चल रहा है कि स्टॉक ट्रांसफर करना है, ठीक है, इससे एक जगह से दूसरी जगह।
Yes sir.
तो दो तीन सिनेरियो होते हैं। एक प्लांट वन है, मान लो प्लांट वन है तुम्हारा दिल्ली में, ठीक है, D E L H I, और एक प्लांट है मुंबई में, मुंबई। अब जो वेस्ट रीजन के जो भी कस्टमर है उसको मुंबई सर्व करता है, ठीक है, और नॉर्थ रीजन के उसको कौन करता है, दिल्ली, ठीक है। तो ऐसा हो सकता है कि कई बार दिल्ली में इन्वेंट्री नहीं हो और ऑर्डर आ रहे हो नॉर्थ रीजन से। कई बार ऐसा सिचुएशन हो सकता है कि मुंबई में इन्वेंट्री नहीं हो और ऑर्डर आ रहे हो सारे किधर के, जो इसको सप्लाई करने अपने कस्टमरों को, राइट। तो ऐसे केसेस में ये प्रोसेस किया जाता है, ठीक है। तो अगर दिल्ली के पास इन्वेंट्री नहीं है, मुंबई के पास है और उसके ऑर्डर बहुत अर्जेंट है, कस्टमरों को सप्लाई करनी है, तो नॉर्थ रीजन के सारे कस्टमरों को सप्लाई करने के लिए जब तक ऑर्डर उसके पास इन्वेंट्री नहीं आती, बनती नहीं है, होती नहीं है, वो कहाँ से मंगा लेगा? मुंबई से मंगा लेगा या मुंबई वाला दिल्ली से मंगा लेगा, ठीक है। इस प्रोसेस को बोलते हैं स्टॉक ट्रांसफर ऑर्डर प्रोसेस, ठीक है। अब ये तो प्लांट है, ये कंपनी भी हो सकती है दो अलग अलग, एक ही कंपनी की दो अलग अलग एंटिटी हैं, एक कंपनी वन है, एक कंपनी टू है। तो एक इंटर कंपनी होता है, एक इंट्रा कंपनी होता है। तो अलग अलग कंपनी है या प्लांट अलग अलग है, ठीक है, ये दो सिनेरियो होते हैं। तो मैं अभी तुम्हें एक ही कंपनी के बता रहा हूँ, एक ही कंपनी के दोनों प्लांट हैं। ऐसा भी हो सकता है दोनों कंपनियां ही अलग अलग, ठीक है। तो अब देखो, हमने जो पहला प्रोसेस किया था, याद आ रहा हो तुम्हें, आउटबाउंड का प्रोसेस, जिसमें मैंने क्या बताया था कि एक, एक एप्पल फोन का एग्जांपल लिया था कि एप्पल का फोन चाहिए, आपने ऑर्डर दिया, वेयर हाउस से डिलीवरी बनी, एप्पल फोन पिक हुआ, पैक हुआ, पीजीआई हुआ और कस्टमर को डिलीवर हो गया, ठीक है। सिंपल सिनेरियो। अब इधर देखो, सौ फोन की डिलीवरी है दिल्ली के पास, ऑर्डर से, ठीक है। सौ फोन चाहिए दिवाली पे दिल्ली को, सौ फोन का ऑर्डर है और दि, दि, दिल्ली के पास में केवल दस ही फोन है।
तो अब दिल्ली को कितने और फोन चाहिए?
नब्बे।
नब्बे चाहिए।
नब्बे और चाहिए।
अब मुंबई के पास में एक हजार फोन्स के ऑर्डर्स हैं, ठीक है, और मुंबई के पास इन्वेंट्री है बारह सौ फोनों की या पंद्रह सौ फोनों की या और कम इन्वेंट्री। तो क्या कर सकता है, मुंबई ट्रांसफर कर सकता है दिल्ली को जो रिक्वायरमेंट है,
यस सर।
हाँ जी, कर सकता है।
है ना। तो वो क्या करेगा, यहाँ से इन्वेंट्री उठा के किसको भेजेगा, दिल्ली को।
दिल्ली वाले प्लांट में।
फिर दिल्ली वाला क्या करेगा, जहां भी उसको सौ देने हैं तभी वो दे पाएगा उन कस्टमरों को, राइट। तो अभी तो मैंने सेल का एग्जांपल लिया, ऐसा ही हो सकता है कि आपकी दोनों यूनिट प्रोडक्शन यूनिट हो और रॉ मटेरियल नहीं हो किसी प्लांट के पास में, और वो रॉ मटेरियल बाहर से कहीं से इंपोर्ट होके आता हो या कोई अलग रीजंस हो, ठीक है, तो क्या करेंगे, वो एक दूसरे से रॉ मटेरियल ट्रांसफर कर लेंगे, राइट।
Correct correct.
तो, तो इस तरीके से दो प्लांट एक दूसरे को इन्वेंट्री सब ट्रांसफर करके उनका जो बिजनेस का रिक्वायरमेंट है उसको कस्टमर के रिक्वायरमेंट को फुल करने, फुलफिल करने में हेल्प करते हैं। किसके through? STO, stock transfer order process के थ्रू, ठीक है। तो अभी देखो मेनली अब ये दोनों एक दूसरे को ट्रांसफर करेंगे कैसे? ये दोनों तो एक ही एक ही कंपनी के प्लांट हो सकते हैं या दोनों अलग-अलग हो सकते हैं, बट इन दोनों को क्या करनी है, अपनी इन्वेंट्री एक दूसरे को भेजनी है, राइट। तो जो तुमने वो प्रोसेस मैं तुम्हें बता रहा था, सिमिलरली ही एक प्रोसेस चलता है वेयर हाउस में, तो पूरा प्रोसेस है। मैं डिफरेंस कहाँ आता है कि जब दिल्ली को फोन चाहिए होगा तो दिल्ली क्या बनाएगा, एक ऑर्डर बनाएगा। अभी दिल्ली क्या हो गया, कस्टमर हो गया ना मुंबई का। दिल्ली क्या हो गया, कस्टमर हो गया ना दिल्ली, क्योंकि उसको क्या चाहिए,
यस यस सर। गुड्स मतलब फ़ोन चाहिए।
हाँ उसको अपने ही प्लांट से चाहिए। तो अभी क्या हो गया, दिल्ली क्या हो गया, कस्टमर हो गया, और मुं-, ये मुंबई क्या हो गया,
हाँ सर। सप्लायर।
सेंड जो करेगा वेंडर, सप्लायर।
हाँ हाँ वेंडर हो गया, वेंडर लिख देता हूँ, ठीक है। तो मुंबई हो गया वेंडर और ये हो गया कस्टमर। तो अभी ऑर्डर कौन देगा, किसको चाहिए इन्वेंट्री,
दिल्ली को चाहिए मुंबई के लिए।
सर दिल्ली वाले मुंबई को देंगे।
तो दिल, दिल, दिल्ली वाला ऑर्डर रेस करेगा किसको, तो परचेज ऑर्डर बनाएगा दिल्ली वाला, किसको,
मुंबई
परचेज
मुंबई को।
को।
ऑर्डर मुंबई, ठीक है। तो परचेज ऑर्डर बनाएगा, परचेज ऑर्डर में वो क्या क्या डालेगा, वेंडर कौन होगा, दिल्ली, ए, सॉरी मुंबई,
मुंबई।
सप्लाइंग क्लाइंट यानी कि मुंबई।
ठीक है? और रिसीविंग प्लांट कौन सा हो गया?
दिल्ली।
दिल्ली। तो परचेज ऑर्डर में वही वेंडर अपना ये हो गया, ये हो गया। अभी देखो ईसीसी और एस फोर हाना में बहुत मेजर डिफरेंस है यहाँ। किस वजह से? वेंडर और कस्टमर जो है ईसीसी में दोनों अलग अलग बनते थे। वेंडर और कस्टमर ईसीसी जो पुराना सिस्टम है उसमें ये दोनों अलग अलग टी कोड हैं। X K zero one, X D zero one customer है, वेंडर है तो एक्स के जीरो वन ही कस्टमर है, तो ये अलग अलग व्यू के लिए M K zero one, M D zero one, ऐसे करके बहुत सारी ट्रांजेक्शन बना रखी थी एसएपी ने। खाली किसके लिए? वेंडर कस्टमर के लिए। अभी एस फोर हाना में क्या है, केवल बिजनेस पार्टनर है, ट्रांजेक्शन उसकी बी बीपी ट्रांजेक्शन है उसकी।
बीपी बिज़नेस पार्टनर।
अभी आप जहाँ हो वहाँ एस फोर हाना है भरत?
नहीं सर ईसीसी है बट मुझे एस फोर हाना का थोड़ा आइडिया है। ईसीसी में एक्स के ज़ीरो एक्स के ज़ीरो टू चलता है बट बीपी का आइडिया है।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। तो ये ट्रांजैक्शन एब्सोल्यूट हो गई है एस फोर हाना में। एस फोर हाना में बीपी आया है, बिजनेस पार्टनर, और कस्टमर और वेंडर का इंटीग्रेशन हो गया है। तो बार बार अलग अलग व्यू बनाने की वो करने की जरूरत है नहीं, एक लिंक होता है जहां से दोनों एक दूसरे के वेंडर कस्टमर हो सकते हैं, तो बोथ आर बिजनेस पार्टनर। तो कंपनी हो, एम्प्लॉय हो, ऑर्गेनाइजेशन हो, वेंडर हो, कस्टमर हो, वो क्या है, बिजनेस पार्टनर है। इसी ट्रांजेक्शन में बन जाते हैं खाली, ठीक है, एक ही ट्रांजेक्शन। तो परचेज, हाँ, तो जो तुमने पहले परचेज ऑर्डर बनाया था वेंडर के लिए, बाहर के जो वेंडर हैं, ये तो अभी अपने इंटरनली परचेज हो रही है ना, तो उसके लिए डॉक्यूमेंट टाइप दिया है एसएपी ने, डॉक्यूमेंट टाइप से कंट्रोल है UB, purchase order UB type का, ठीक है। और बाकी सा, बाकी सारी सेम है, एक को वेंडर मानोगे, कस्टमर मानोगे और परचेज ऑर्डर रेज कर दो।
ठीक है सर ठीक है।
तो अब कितने का परचेज ऑर्डर रेज करोगे?
नब्बे का नाइन्टी।
नब्बे। अब नब्बे का रेज करोगे तो यहां से नब्बे डिलीवर होने चाहिए, तभी नब्बे आएंगे इधर, राइट। तो यहाँ पे V L ten B, V L ten B transaction है एक, तो बाद में जब करेंगे साइकिल तो बताएंगे। तो यहाँ से मैं भी डिलीवरी ही बताता हूँ। तो यहाँ से डिलीवरी होगी कितने की?
नाइन्टी की
नाइन्टी पीस इस परचेज ऑर्डर के हिसाब से, ठीक है। यहाँ से डिलीवरी हो जाएगी नब्बे पीस की। उसके बाद क्या होगी? पिकिंग पैकिंग वेयर हाउस है तो पिकिंग पैकिंग नब्बे पीस की। और फिर यहाँ पे जब आएगा वो नब्बे पीस तो क्या होगी उसकी? Good receipt.
Receiving हम्म।
तो जैसे ही यहाँ से पीकी और पी, पिकिंग पैकिंग होने के बाद जब पीजीआई हो जाएगा, गुड रिसिप्ट, जब गुड्स इशू हो जाएगा, पीजीआई मतलब पोस्ट गुड इशू बोलते हैं, ठीक है। तो जैसे ही यहाँ से गुड्स इशू होगा तो वो अभी क्या दिखाएगा, इन ट्रांजिट दिखाएगा। वो अभी इधर तो है नहीं, ठीक है भाई, यहाँ से तो नब्बे पीस निकल गए हैं, ठीक है, और अभी यहाँ नब्बे पहुँचे नहीं है, तो नब्बे कहाँ होंगे, कहीं तो होंगे, क्योंकि भाई देखो उसी कंपनी की इन्वेंट्री है ना, तो ट्रांसपोर्ट में होंगे, तो उसको बोलते हैं इन ट्रांजिट स्टॉक।
ट्रांसपोर्ट में।
क्या बोलते हैं?
इन ट्रांजिट
इन, मैं अलग से यहाँ कहीं लिख देता हूँ जब तक पहुँचता नहीं है, इन ट्रांजिट इधर लिख देता चलो, in transit, in transit stock. तो जब तक ये स्टॉक यहाँ नहीं पहुँच जाता इस प्लांट में दिल्ली में, तब तक वो इन ट्रांजिट रहेगा, और उसकी ट्रांजैक्शन थी एम बी फाइव टी देखने के लिए कि कितना इन ट्रांजिट पड़ा है। फिर यहाँ आएगा तो वही क्या होगा, गुड रिसिप्ट होगा, और गुड रिसिप्ट होने के बाद क्या होगा, पुट अवे होगा, put away into warehouse.
Warehouse
तो वो प्रोसेस जो तुमने देखा है ना वेंडर रिसीविंग वाला, वेयर हाउस के लिए कोई फर्क नहीं पड़ता भरत। क्यों नहीं फर्क पड़ता? क्योंकि मूवमेंट टाइप 101 ही है। हाँ भाई, तो एसटीओ का जो रिसीविंग है, एक्सटर्नल जितना भी रिसिप्ट है उससे वेयर हाउस को कोई मतलब नहीं है। जब यहाँ आ जाएगा तो वेयर हाउस की बिन में चला जाएगा। अब ये जो कस्टमर हैं जिनको कितने पीस देने हैं, सौ, सौ का ऑर्डर है, तो यहाँ आप नब्बे आ जाएँगे, सौ हो जाएगा, अब डिलीवरी बनेगी, पिकिंग पैकिंग होके ये मटेरियल इन कस्टमरों को मिल जाएगा, ठीक है।
सौ पीस।
तो ये स्टॉक ट्रांसफर ऑर्डर का ये जो है ये प्रोसेस है, और इसकी दो कैटेगरी हैं, विद इन प्लांट और कंपनी भी अलग अलग हो सकती है, ठीक है। कोई डाउट
नहीं नहीं सर।
भरत, कोई डाउट?
नहीं सर ठीक है सर ठीक है।
हाँ, तो वेयर हाउस में देखोगे तो कोई प्रोसेस में डिफरेंस नहीं है, बस अंडरस्टैंडिंग के लिए ये पता नहीं होना चाहिए कि क्या होता है। मूवमेंट टाइप अलग है, जब यहाँ से निकलेगा तो वो देख लेना, मेरे ख्याल से सिक्स फोर्टी वन होना चाहिए, ठीक है। सिक्स जीरो वन नहीं होता, जैसे हम सिक्स जीरो वन होता है ना नॉर्मल कस्टमर के लिए, तो उसके लिए सिक्स फोर्टी वन होगा, ठीक है, बाकी कोई चेंज नहीं है, ठीक है। तो अब आज के लिए आप लोग के लिए काम, मैं ये वीडियो बंद करता हूँ पहले रिकॉर्डिंग। तो।